Welcome friends, secrets of gods में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम आपको बताएंगे कि महाभारत के युद्ध के बाद श्रीकृष्ण और पांडवों का क्या हुआ था। एक अनुमान के अनुसार अगर भगवान श्रीकृष्ण ना होते तो पांडवों की सेना कौरवों की सेना के सामने दो दिन से ज्यादा भी टिक नहीं पाती। ऐसी क्षमता थी कौरवों के महारथियों के अंदर, जिसमें भीष्म पितामह, द्रोणाचार्य, अश्वत्थामा और कर्ण जैसे महायोद्धा मौजूद थे। भगवान श्री कृष्ण की मदद से पांडवों ने महाभारत के युद्ध के अंदर जीत हासिल की, क्योंकि वो धर्म के रास्ते चल रहे थे। और उसके बाद जब पांडवों में श्रेष्ठ युधिष्ठिर का जब राज्याभिषेक हो रहा था, उसी समय कौरवों की माता गांधारी ने भगवान श्री कृष्ण को उद्देश्य में लेते हुए उनको यह श्राप दिया कि जिस तरह से आपने मेरे कुरुवंश यानी कि मेरे कौरवों का जैसे आपने सर्वनाश करवाया है, उसी तरह से आपके यादव वंश यानी कि आपके यादव कुल का भी सर्वनाश होगा। गांधारी सती थी और गांधारी एक पतिव्रता नारी थी, इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने उनके श्राप को उनका सम्मान रखते हुए स्वीकार किया। और उसके बाद जब युधिष्ठिर का राज्याभिषेक खत्म हुआ, उसके बाद भगवान श्री कृष्ण द्वारिका लौट गए। द्वारिका लौटकर ही भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि जिस द्वारिका में उन्होंने दारू पे पाबंदी लगाई थी, उसी द्वारिका के सारे यादव दारू में डूब चुके थे, यानी कि उनके जो पुत्र थे वो भी शराब के नशे में धूत हो गए थे। भगवान श्री कृष्ण समझ गए कि गांधारी के श्राप का असर शुरू हो गया है। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने सभी यादवों को लेकर प्रभास की ओर उन्होंने प्रस्थान कर लिया। लेकिन प्रभास में भी गांधारी के श्राप का असर कम नहीं हुआ और यादव अपने ही भाइयों और अपने ही कुल के प्यासे, उनके खून के प्यासे हो गए थे। और इसी तरह से पांडव, सॉरी, इसी तरह से यदुवंश का सर्वनाश होना बाद में प्रारंभ हो गया। भगवान श्री कृष्ण उसके बाद वहां पे एक पेड़ के नीचे विश्राम कर रहे थे और वहीं पे पूर्व जन्म के जो, आ, जो बाली थे उन्होंने भगवान श्री कृष्ण को एक बाण के रूप में उन पर एक घात किया और उनसे भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु हो गई। और इसी तरह से महाभारत काल के अंदर भगवान श्री कृष्ण की लीला का अंत हुआ। उसके बाद पांडवों को भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु का समाचार सुनकर उनको बहुत ही दुख हुआ और पांडव उसके बाद महर्षि वेदव्यास से मिलने गए। महर्षि वेदव्यास ने पांडवों को समझाया कि विष्णु अवतार भगवान श्री कृष्ण का, का जो कार्यकाल है वो समाप्त हो चुका है, इसलिए उन्होंने अपने धाम में फिर से प्रस्थान कर लिया है। उसके बाद महर्षि वेदव्यास ने पांडवों को यह बताया कि उसी तरह से आपका भी कार्यकाल अभी समाप्त हो चुका है।
इसलिए पांडवों ने बाद में स्वर्ग की ओर यानी कि हिमालय की ओर प्रस्थान करने का निश्चय किया और युधिष्ठिर ने अपना सारा राज्य अपने पौत्र परीक्षित को सौंप दिया। युधिष्ठिर ने हस्तिनापुर पे महाभारत के युद्ध के बाद 36 इयर्स तक, 36 साल तक उन्होंने हस्तिनापुर पर राज्य किया था, शासन किया था। उसके बाद परीक्षित ने यह पूरा हस्तिनापुर की कार्यभार पूरा संभाला और उसके बाद परीक्षित के कारण ही फिर से कलयुग का अवतरण हुआ था उनकी मृत्यु के बाद। पाँच पांडव और द्रौपदी, ये छह लोग हिमालय की ओर अपना देह त्यागने के लिए प्रस्थान कर गए। उसमें सबसे पहले द्रौपदी और सबसे अंतिम में भीम ने अपना देह का त्याग किया अपने कर्म और अपने अहंकार के अनुसार। उसके बाद सिर्फ अकेले धर्मराज युधिष्ठिर ही थे जो सहदेह स्वर्ग में पहुँचे थे अपने शरीर के साथ, और उनके साथ उनका एक काला कुत्ता भी उनके साथ आया था, आ, उनके साथ गया था स्वर्ग में। कहा जाता है कि वो धर्मराज यानी कि यमराज ही थे जो उनको युधिष्ठिर को राह दिखा रहे थे स्वर्ग की। उसके बाद युधिष्ठिर ने देखा कि स्वर्ग के अंदर उनके बाकी, बाकी जो भाई है पांडव और द्रौपदी वो नहीं है। भगवान, आ, भगवान से जब उन्होंने पूछा धर्मराज से, तब उन्होंने बताया कि उनके कुछ बुरे कर्म के कारण उन, उन लोगों को कुछ समय के लिए नरक में जाना पड़ा है। इसलिए बाद में युधिष्ठिर ने भी नरक का स्वीकार किया और नरक में थोड़ी यातना भोगने के बाद सभी पांडव और द्रौपदी को स्वर्ग मिला। तो इसी तरह से महाभारत के युद्ध के बाद भगवान श्रीकृष्ण, पांडव और द्रौपदी, इस तरह से उनकी लीला और उनके कार्यकाल का अंत हुआ। तो धन्यवाद। आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स भी दीजिए। Thank you.